आप नाम लिखवा रहे हैं? अब वो फल किसने तोड़ा, किसने पाला, किसने उसमें पानी सीचा, क्या किया, कैसे आया, कैसे गया, पैर में रखा रहा, कि शिर में रखा रहा, कुछ पता रहता है, तो ऐसी परिस्तिती में केवल सामने सामने की बात आप कह रहे हैं, तो आप अच्छा फिर अचानक कर दे रहे हैं पहले ऐसी कोई सिक्षा का आप बर्ग चलाते कि जो कामड़िये हैं उनका प्रसिक्षन होगा उनको समझाया जाएगा कि देखो शाहत्र के अनुसार जिस समय हम कामड़ ले करके चलते हैं उस समय हमको पविटर्ता की आवसकता होती है पवितर भोजन करना आवस्यक होता है पविटर जीवन जीना होता है आप तो डीजे बजवार आए हो आप तो जो है वो उचलवार हो कुदवार हो तो ऐसी परिस्तिति में कामड़िये जो धार्मिक भावना है उनके अंदर और वो कैसे उनके अंदर आएगी, तो हम समझते हैं कि इस तरह का कानून बनाने से तो बिद्वेश फैलेगा, हमारा अपना सोचना है, बहुत से हिंदू इसमें कह सकते हैं कि देखो ये फिर ऐसी बात कर रहे हैं, अब में उक्तेश वरा नंद, लेकिन जो सच है वही तो हम क इसे कह दें कि ये सही है, क्यों कि मुसल्मान की दुकान है, हिंदू नोकर है, बनाने वाले सब हिंदू है, और मालिक जो है गला पर बैट करके मालिकाना कर रहा है, अब नाम लिख दिया गया कि ये और उस दुकान में इसका आर्थिक असर पड़ेगा, आर्थिक असर पड करेंगे मालिक की तुकान रहेगी लेकिन उचटनी कर देगा तो हिंदू हिंदू छटनी में जाएंगे फिर दूसरी बात यह है कि अब जब हिंदू-मुसल्मान की भावना आप तेज करोगे तो अभी मुसल्मान मालिक ले ने हिंदू कारीगर रहे हैं हिंदू-मालिक ने मुसल्मान भी कारीगर रहे हैं अब उनको यहात generated में जानते थे Horn यहीन लेकिन इस भावना को नहीं यह बल नइन ता अब बल आ जाएगा इस से ब जब बल आ जाएगा तो बो हर समय हिंदू-मुसल्मान की दृष्टी से एक दूसरे को देखना सुरू करेंगे तो उनके दोने अंदर कड़वाहट टकराहट पैदा होने लग जाएगी तो ये सब पवित्रता कितनी मेंटेन होगी इसका पता नहीं अच्छा आज परिस्तिती ये है कि लोगों की समझ ऐसी हो गई कि कोई कहीं भी ख बिचार करते थे हम लोग तो आज भी इसकत बात का विचार करते हैं कि कहा खाना है कब खाना है कैसे खाना है आधी आधी लेकिन अब आम जो हिंदू है वो ये सब बिचार करता नहीं है और ऐसी परिस्तिती में उसको समझाईस तो ठीक से दी नहीं गई लोगों को भी इस में ठीक से awareness लाई नहीं गई कि भाई असल में इसके पीछे यह भाव है और इसमें किसी को भेद भाव डालने की हमारी किसी को निशा दिखाने की ऐसी कोई भाव ना इसा बाता बरन एक बनाया जाना चाहिए और उसके बाद इस तरह से कुछ किया जाता तो साहिद ज्यादा क किराय देता है अब वो कह रहे हम में कोई फरक नहीं हूं नहीं है हम तो मुसल्मान के दुकान में गए थे उन्होंने टेंट लगाया था अगद्दा वी शाय था आम तो वहां आराम किये और से क्या प्रण। अब देखिए वह कामर वाला है लेकिन असा जो कह रहा है ऑब पूरा असर दिखा पाएगा देखिए पवितरता अच्छी चीज है और इस बारे में अगर कोई विचार करता है तो हम उसका समर्थन करते हैं लेकिन उसके लिए उचित बाता बरन बना करके तब इस बात को कहा जाना चाहिए अन्य था अचानक कर देने से जैसे नोट बंदी अचानक कर दी गई थी तो लोगों को कितनी परेशानी हुई तो अचानक नहीं करना चाहिए उसके बारे में बाता बरन बनाना चाहिए समझाए इस देने चाहिए और तब जाकर के और जगह जगह उस तरह की बेवस्था कामरीयों के लिए क्या सरकार यह नहीं कर सकती कि हर किलो मीटर पर कामरीयों के लिए लंगर लगा दे हिंदूओं को ही प्रिरित करके लगादे सरकारी खजाने से पैसा ना निकाले कि यहाँ पवित्र भोजन थे तर्म शास्त्र में नियम है वैसा भोजन वैसी चाहिए वैसा दूद बना करके रख दो अमरणाथ में ययातरा होती है हम लोग तो लंगर नहीं चलाते हैं लेकिन हमारे सिख बंधु जगा जगा पर खड़े हो करके जंडा ले करके खड़े हैं आईए जी खाईए जी खाईए जी खाईए जी खाईए वो खिलाते हैं वो सरकार से पैसा थोड़े लेते हैं अपने पित्र Jubazois गरेंने ढुप इंछन से बैठाते अपने भंन के ल Civil के लिए से सब्सक्राइक करते ही है अभर सोरकार आग्रह करते हैं कि पवित्र होजन करने के लिए इंस संस्ताओं को दी जाती है और अवसर दिया जाता है तो कामर के रास्ते में जगा-जगा ऐसी व्यवस्ता हो जाती है वो सामाने रूप से लोग करते ही हैं तो फिर कानुन की भी जरूरत नहीं पढ़ती और पवितरता भी मेंटन हो जाती है तो ठीक है ना तेखिए जो इस नियम को अचानक लागू किये हैं कहीं न कहीं राजनीती उनके मन में है और जो इसको इस तरह से व्याख्या कर रहे हैं कि यह तो राजनीती का मामला है राजनीती का नहीं भी है तो राजनीती सिद्ध कर देंगे वो भी तो राजनीती ही कर ल यूपी की हग हवर देखने और उनसे अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल श्रेश्ट यूपी को सब्सक्राइब और लाइक करें साथी बेल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे हमारे हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहें